ओम शांति। आज 13 फरवरी 2022 है और आज बाबा ने होली हंस बच्चों की विशेषताएं बताईं। बाबा ने कहा होली हंस अर्थात तीन विशेषताओं से संपन्न। पहली विशेषता है हंस की, वो परखता है कंकड़ को और मोती को। दूसरी, वो निर्णय लेता है कि मुझे मोती को चुगना है। और तीसरी, धारणा करना अर्थात ग्रहण करना, यानी वो मोती को फिर चुग लेता है, धारण कर लेता है। तो ये तीन विशेषताएं आज बाबा ने हम बच्चों को बतलाई जो हमें भी अपनी स्मृति में रखनी है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, शांति की शक्ति से संस्कार मिलन द्वारा सर्व कार्य सफल करने वाले सदा निर्विघ्न भव। हर एक व्यक्ति निर्विघ्न बनना चाहता है। निर्विघ्न अर्थात जिसके सामने किसी भी प्रकार की कोई बाधा ना आए, कोई समस्या, कोई भी ऑब्स्टिकल ना आए। लेकिन जब हम मिलकर कार्य करना चाहते हैं, कुछ भी सोचते हैं कि ये कार्य कर लिया जाए, लोगों के संबंध में आते हैं और तुरंत कोई ना कोई विघ्न का सामना करना पड़ता है। तो बाबा ने आज हम बच्चों को उसका मूल कारण बतलाया कि हम निर्विघ्न तभी बन सकते हैं जब हम केवल बाबा को देखें। हम को बाबा ने स्लोगन भी दिया हुआ है, सी फादर फॉलो फादर, लेकिन इस स्लोगन को भूलकर हम भाई बहनों को देखने लगते हैं। सी ब्रदर सी सिस्टर, किसी भी मुरली में बाबा ने हम बच्चों को डायरेक्शन नहीं दिया। तो जब हम दूसरों को देखते हैं, अपने हम जिन्स को देखते हैं, उनकी कमियां दिखाई देती हैं, कुछ न कुछ संस्कार उभर कर आ जाते हैं और हलचल की स्थिति हो जाती है और वो हलचल हमें विघ्न में ले आती है। तो बाबा ने हम बच्चों को बाप समान बनाने के लिए पहले से ही डायरेक्शंस दिए हुए हैं और उसी के लिए हम पुरुषार्थ भी कर रहे हैं। दूसरा, बाबा ने हम बच्चों को ये भी बतलाया कि अगर कोई विघ्न आ जाता है तो उसे कैसे पार किया जाए। यदि कोई बड़ा विघ्न आ गया है, बड़े से बड़ा विघ्न भी शांति की शक्ति यानी द पावर ऑफ साइलेंस से समाप्त किया जा सकता है। शांति की शक्ति और शांत रहकर हम बड़े से बड़े विघ्न को पार कर सकते हैं और असंभव कार्य को भी संभव कर सकते हैं। तो आज तीन बातों पर हम ध्यान दें कि हमें केवल बाबा को देखना है, बाबा को ही सुनना है, बाबा को फॉलो करना है, ब्रदर सिस्टर को नहीं। पावर ऑफ साइलेंस, शांति की शक्ति का प्रयोग करना है और शांत रहना है। ओम शांति।